दोस्तों इसी अपडेट में फेसबुक ने बताया आप अपना टेक्स्ट या फोटोज़ में भी स्टार वाला ऑप्शन लगा सकते हो, वहां से भी अर्न कर सकते हो। अपना कंटेंट के लिए कम्युनिटी मैनेजर चूज कर सकते हो। फेसबुक ने नया सपोर्ट मैनेजर सपोर्ट हब खोलने जा रहा है। आप रील्स के लिए इन स्ट्रीम एड्स चालू करने जा रहे हैं। दोस्तों और भी बहुत सारे अपडेट्स है, तो इस वीडियो को एंड तक देखो और बाकी सब अपडेट्स के बारे में जान लो। ये ओरिजिनल अपडेट है और ऑथेंटिक अपडेट है। हेलो दोस्तों, welcome to a new video. दोस्तों आज इस वीडियो में फेसबुक के नए अपडेट्स के बारे में बताने जा रहे हैं। ये अपडेट्स है थर्टी फर्स्ट अक्टूबर दो हज़ार बाईस का। ये अपडेट फेसबुक का सबसे बड़ा अपडेट होने जा रहा है, यानी मेटा का सबसे बड़ा अपडेट। और ये अपडेट सुनकर आप खुशी से नाचोगे। जैसे यूट्यूब नए नए अपडेट्स ला रहे हैं, उसी तरह फेसबुक भी नए नए अपडेट्स ला रहे हैं। लगभग हर एक दिन फेसबुक नए नए अपडेट्स ला रहे हैं। तो दोस्तों आज इस वीडियो में फेसबुक का जो अपडेट्स है उसका हर एक चीज़ों के बारे में बात करने वाला है। इस वीडियो को एंड तक देखो और वीडियो को शुरू करने से पहले आपको रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखना। हर एक बात इंपॉर्टेंट है, कोई भी पॉइंट को स्किप कर जाओगे तो आपके लिए मुश्किल हो सकते हैं। तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को फुल्ली देखो, आधा ज्ञान मत लो, लेना है तो फुल लो। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों मेटा यानी कि फेसबुक चाहता है हर एक क्रिएटर्स नए नए तरीके से और इसी तरीके से काम कर सके और काम करने के बाद हर एक क्रिएटर को पैसा मिले, मतलब पेड फॉर their work. इसीलिए फेसबुक ने जो नया मोड बनाया था वो है facebook professional mode. आप अपने प्रोफाइल से ही कंटेंट बनाकर, रील्स बनाकर वहाँ से इनकम कर सकते हो। पहले था फेसबुक पेज, उसके बाद फेसबुक ने नए नए अपडेट्स जो ला रहे उनमें से सबसे बड़ा अपडेट है facebook professional mode. और facebook professional mode के लिए फेसबुक हर एक दिन नए नए अपडेट्स ला रहे। जैसे पहले था फेसबुक रील्स, आप अपना रील्स बना सकते हो अपना प्रोफाइल से। उसके बाद आया फेसबुक reels bonus, मतलब आप फेसबुक रील्स बनाकर वहाँ से कुछ अर्निंग कर सकते हो। उसके बाद आया फेसबुक reels bonus क्राइटेरिया, मतलब आपको फेसबुक reels bonus लेना है तो उसके लिए कोई भी फॉलोअर्स नहीं चाहिए, सिर्फ आपको हज़ार व्यूज़ कंप्लीट करना है। हज़ार व्यूज़ आपका कंप्लीट हो गया तो आप वहाँ से ज्वाइन कर फेसबुक ले एक फॉर्म फिलअप करके उसका जो बोनस रील्स क्राइटेरिया वहाँ पर ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ से बोनस ले सकते हो। इसके बारे में आपको फुल्ली जानना है तो मेरे चैनल में जाकर आप reels bonus और facebook professional mode ये दो वीडियो को देखकर आप पूरे ज्ञान ले सकते हो। तो वीडियो देखना है तो मेरा डिस्क्रिप्शन, comment बॉक्स या I section check कर सकते हो। उसके बाद थर्टी फर्स्ट अक्टूबर का जो नया अपडेट फेसबुक ने बताया एक क्रिएटर कैसे और कहां से इनकम कर सकते हैं। दूसरा अपडेट ये है फेसबुक ने बताया एक क्रिएटर अपना कम्युनिटी के साथ कैसे जुड़े रह सकते हैं। और तीसरी अपडेट में फेसबुक ने बताया एक क्रिएटर अपना प्रोफेशनल मोड का टूल्स को कैसे यूज़ कर सकते हैं, उसका नया फीचर्स क्या आने वाला है और क्या क्या अपडेट दिया है। ये तीनों अपडेट के अंदर बहुत छोटा छोटा अपडेट है, तो वीडियो को देखते रहना। दोस्तों ये अपडेट ओरिजिनल है या डुप्लीकेट है आपको तो जानना जरूरी है, तो इसीलिए मैं आपको प्रूफ दिखाना जा रहा हूँ। आप अपना मोबाइल को ऑन करो और गूगल सर्च में जाओ। जाने के बाद वहाँ पर आप टाइप करो meta for creators. Search करने के बाद आपके सामने आएगा मेटा फॉर क्रिएटर्स, जो फर्स्ट लिंक है वहाँ पर क्लिक करो। क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाला इंटरफेस आ जाएगा। वहाँ पर नीचे जाओ और नीचे में एक ऑप्शन से आपको दिख रहा है clearly announcement announcing the global expansion of professional mode thirty first October दो हज़ार बाईस, यहाँ पर क्लिक करो। क्लिक करने के बाद आपके सामने ये जो अपडेट्स है फुल्ली ओपन हो जाएगा और यहाँ पर फेसबुक ने जो अपडेट दिया है उसके बारे में फेसबुक ने क्लियरली बताया है क्या क्या उन्होंने अपडेट दिया है। तो फर्स्ट अपडेट जो है unlock opportunities to earn money as a creator, ठीक है। जो रील्स प्ले बोनस है तो पहले यू एस के लिए अपडेट दिया गया था, अभी इंडिया में भी चालू हो चुके हैं। तो ये जो क्राइटेरिया है और ये जो अपडेट्स है इसके बारे में तो मैं इतना पढ़ूंगा तो आप लोग बोर हो जाओगे, तो इसीलिए इस अपडेट्स को छोटा करके मैं आप लोगों को शॉर्टली बताने जा रहा हूँ, ठीक है। अगर आप पढ़ना चाहते हो तो यहाँ से पढ़ सकते हो, ठीक है। दूसरा अपडेट जो है build a global audience and stay connected with your friends and family, ठीक है। और तीसरा अपडेट्स जो है जो पहले आपको बताया है access professional tools and enhanced safety features. दोस्तों आप अपने प्रोफेशनल मोड में बोनस से अर्निंग कर सकते हो और अदरवाइज आप स्टार से इनकम करना चाहते हो तो उसके लिए जो क्राइटेरिया है उसको कंप्लीट करना ज़रूरी है। लेकिन फेसबुक जो अपडेट नया दिया है उस पर उन्होंने बताया फ्यूचर में वो लोग अपडेट देने जा रहे हैं स्टार्स आपको अपना जो ऑडियंस है अपना फोटो में और टेक्स्ट पोस्ट में भी भेज सकते हैं। तो खुशी की बात यह है आप टेक्स्ट भी पोस्ट करो और फोटोज़ भी पोस्ट करो। अर्निंग मनी के अपडेट्स में फेसबुक ने बताया इन स्ट्रीम एड्स जो फेसबुक रील्स के लिए वो लोग चालू करने जा रहे हैं। जो रील्स के लिए एड्स आते हैं वो है लूपिंग एड्स, दोनों रील्स के बीच में एक ऐड आते हैं, ठीक है, और उसको कहते हैं लूपिंग एड्स। और नए अपडेट में फेसबुक में बताने जा रहा है उसके लिए वो लोग इन स्ट्रीम एड्स चालू करने जा रहे हैं और कुछ कुछ जो एलिजिबल क्रिएटर्स है सिर्फ उसी के लिए उसी के अकाउंट में वो लोग चेक कर रहे हैं। हर एक रील्स के लिए वो लोग अपडेट नहीं दिया है, तो कुछ दिन बाद हर एक रील्स के लिए वो चालू हो जाएगा। इन स्ट्रीम एड्स का मतलब ये है कोई भी एड आपका वीडियो शुरू होने से पहले चल सकता है, वीडियो के बीच में चल सकते हैं, मिड रोल, और वीडियो के बाद भी चल सकते हैं। facebook professional mode में सब्सक्रिप्शन बेस्ड जो अपडेट उन्होंने दिया था इसी बार भी उन्होंने बताया इसको भी ये लोग बड़ा करने जा रहे हैं। नंबर टू अपडेट में इन्होंने बताया है बिल्ड your community, आप कैसे अपना कम्युनिटी को बिल्ड कर सकते हो, बड़ा कर सकते हो। इसीलिए ये लोग जो आपका जो कंटेंट है या बड़ा वीडियो या रील्स, उस कंटेंट को ये लोग अपना जो न्यूज़ फीड है उस न्यूज़ फीड में भी ये लोग सजेस्ट करने जा रहे हैं। मतलब आप लॉन्गर वीडियो बनाओगे तब भी ये लोग अपना जो वीडियो है उसको कंटेंट फीड में या न्यूज़ फीड में उसको सजेस्ट करेगा, तो तब ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस के पास ये पहुंच सकता है। और इसी में इन्होंने बताया फ़ैन बैच, जो फैन जो आपका जो फॉलोअर्स है उनमें से जो फॉलोअर्स आपका जो कंटेंट को ज़्यादा फॉलो करते हैं, आपको ज़्यादा फॉलो करते हैं, उसको एक फ़ैन बेस दिया जाएगा। टाइम टाइम के हिसाब से वो चेंज होते रहेगा। जैसे दस दिन के लिए कोई आपका फ़ैन आपको ज़्यादा फॉलो कर रहा है तो उसको एक फर्स्ट फ़ैन बेस, सिल्वर या गोल्डन ऐसे फ़ैन बेस जैसे पेज में मिलता है, उसी तरह फेसबुक प्रोफाइल में भी ये मिलेगा। तो उसी तरह आप इसको जान सकते हो कौन फॉलोअर्स आपको ज़्यादा फॉलो कर रहे हैं और वो लोग भी ज़्यादा मोटिवेट होते रहेगा, आपका फॉलोअर्स आपको ज़्यादा फॉलो भी करते रहेगा। facebook professional mode में ये लोग अपडेट जो देने जा रहे हैं वो है इनविटेशन मोड। कोई भी आपका फॉलोअर्स या फ्रेंड्स आपका प्रोफाइल को कोई भी दूसरे क्रिएटर्स के साथ या फ्रेंड के साथ वो लोग शेयर कर सकते हैं, मतलब फॉलोअर्स बढ़ने का चांसेस ज़्यादा है। नोटिफिकेशन, आपका जो सबसे बड़ा पोस्ट है, सबसे जो बढ़िया पोस्ट है, उस पोस्ट को अपना जो फॉलोअर्स है उसके पास भेज दिया जाएगा नोटिफिकेशन के द्वारा। मतलब वो लोग देख सकते हैं आपका टॉप पोस्ट क्या है, वो लोग अपना नोटिफिकेशन में देख सकते हैं और वो आपका प्रोफाइल में भी देख सकते हैं। Facebook professional mode के लिए बूस्ट एलिजिबिलिटी बनाने जा रहे हैं, मतलब जो पोस्ट एलिजिबल है उसको खुद से उसको ऐड देगा, ये कंटेंट देखो, ये वीडियो देखो, ये सबसे अच्छा वीडियो है। इसी तरीके से फेसबुक प्रोफेशनल मोड को अपडेट कर रहा है और हर एक क्रिएटर को बूस्ट कर रहे हैं। तो रील्स बनाते रहो और अपना प्रोफेशनल मोड को अपडेट करते रहो। फेसबुक प्रोफेशनल मोड में फेसबुक ने जो अपडेट दिया उस पर फेसबुक ने बताया जो पहले जो डैशबोर्ड दिया था उसी तरह ये लोग दूसरा एनालिटिक्स भी ऐड करने जा रहे हैं। अपना रील्स को आप फुल्ली चेक कर सकते हो, उसका जो रीच क्या है, उसका जो एनालिटिक्स क्या है, उसको फुल्ली आप चेक कर सकते हो। और सेफ्टी के लिए ये लोग भी सोच रहे हैं आप अपना प्रोफाइल को लॉक करके, मतलब कुछ कुछ सेक्शन में आप लॉक कर सकते हो जो अपना फॉलोअर्स उसको देख नहीं सकते हैं, और सेफ्टी में आप अपना प्रोफाइल को रख सकते हो। और सबसे बड़ा जो अपडेट है पोस्ट कंपोजर। इन एडवांस आप कोई भी पोस्ट को शेड्यूल कर सकते हो, सात दिन के लिए, दस दिन के लिए, मतलब आप अपना पोस्ट को एडवांसली उसको शेड्यूल कर सकते हो। कब पोस्ट करना चाहते हो, कितना टाइम में पोस्ट करना चाहते हो, ये फेसबुक नया अपडेट में ला रहा है। तो ये अपडेट बहुत जल्दी आने वाला है। फेसबुक को फॉलो करते रहो, मुझे फॉलो करते रहो, फेसबुक के जो अपडेट्स है उसको इस्तेमाल करते रहो, अपना फेसबुक प्रोफाइल मोड में काम करते रहो। और लास्ट जो दो अपडेट है वो है सपोर्ट हब। फेसबुक ने सपोर्ट हब बनाने जा रहा है। इसका मतलब आप अगर फेसबुक से हेल्प मांगना चाहते हो तो फेसबुक मेटा वहाँ पर जो हब बनाने जा रहे हैं वहाँ पर आप मैसेज करके या किसी दूसरे तरीके से मेल करके आप वहाँ से हेल्प मांग सकते हो। और लास्ट अपडेट में फेसबुक ने बताया कम्युनिटी मैनेजर, यानी कि आप अपना पोस्ट के लिए कम्युनिटी मैनेजर चुन सकते हो, किसी ट्रस्टेबल पर्सन आप अपना लाइव वीडियोस के लिए या कोई भी ऐसे कंटेंट के लिए उसको आप मैनेजर के द्वारा रख सकते हो, किसी को आप अपना प्रोफाइल में ऐड कर सकते हो। दोस्तों इस अपडेट को आपको कैसा लगा प्लीज़ comment सेक्शन में बताओ। अगर आपको किसी पॉइंट के बारे में दिक्कत हो रहा है, जानकारी में प्रॉब्लम हो रहा है, तो प्लीज़ मुझे Instagram में भी मैसेज कर सकते हो। मेरा Instagram आईडी है I am tech Wala और वहाँ पर भी मैं रिप्लाई देता रहता हूँ और comment भी कर सकते हो। तो वीडियो को अच्छा लगा तो प्लीज़ इस भाई को सपोर्ट करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो।